सब्सक्राइब तु माई चैनल बाई प्रिसिंग रेड बॉटन और क्लिक ओन दी बेल आइकेन फॉर नोटिफिक्शन अफ लिटेस्ट अपडेट्स बिपची दलका सिर्ष नेता हरुले नया सरकार गठन का लागी सक्रियता बडायायका सन राष्टपती विदादेवी भन्डारीले संबिधान को धारा चैत्तर दुय अनुसार सरकार गठन को आवान गरे पची नेता हरुले सक्रियता बडायायका हुन गठा वंदन को सरकार ब कांग्रेस का सभापती सेर बहादुर देवबा मावबादी केंद्र का अध्धक्ष्या पुस्पकमल दाहाल प्राचंड रजसप अध्ध चुपिंद्र याजब बीच बुड़ानी लकंठमा करीब एक घंधा छल्फल भाई कुछा वहां हरु बीच करीब एक घंधा कुर्या कानी भायो समसामाई के राजनाइती घटना करम र अब कसारी अगाडी बढ़ने भने मार छल्फल के एंद्री त रहयो थप छल्फल गरदे जाने भनने चा सुरोतले भाने उ चल्फल मा कांग्रेस का तर्फबात देववसहित महामांत्री पुण बहादुर खड़का र केंद्री सदसे रमेश लेखा को सहभागी भाय का थिये परधानमत्री के पिसर मा ओलीले सुमबार परतिनीती सभाबात विश्वासको मत जुताउन सके का छाइनाना ओली सोत पदमुक्त भाय का चाना ओलीको पच्छे मा तीरानमे मत मात्रे आयको थियो जबकी बहो मत का लागे 166 समसद चाहिन्थो एमाले काई नेता माधब नेपाल का पच्छे का 28 समसद हरुले ओलीलाई मत दिये का चाहिनान भने विपच्छी मा एक से 24 मत परे को थियो साथे राष्ट पतिले सुम्बार बेलुकी दलहरुलाई नया सरकार गठन का लागे बही बारसम समय दिये की होना एसे बीच कांग्रेस भापती देवबाले नया गठ बंधन सहीत सरकार गठन गरने अगरोशरता देखाये का चान प्रचंडर पेंद्र संग छलफल गरेका देवबाले आज अप्रहान तिन बजे पाति पदादिकारी बैठक पनी राखे का थिये जसा पाफित्र नया शरकार बारे भने बिबाद देखिये कुसा अधच्य महंत ठाकूर पच्छे ने पाति बैकल्पिक सरकार निर्माण मा नलागने भन्दै सोंबार राथी बिगगपती जारी गरेका थिये झाल झाल